नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों RCB कल लगातार पांच मैचेस जीत चुकी है। कल उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स को हराया, उसके पहले उन्होंने पंजाब किंग्स को हराया, उसके पहले उन्होंने गुजरात टाइटंस को हराया और एक और मैच उनका गुजरात टाइटंस हुआ, गुजरात टाइटंस से दो मैच हो गए और उसके पहले हैदराबाद को हराया। मतलब हैदराबाद से इनका कारवां शुरू हुआ जीत का, तो अभी तक दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ चलता रहा। आखिरी मैच जीत जाएंगे तो RCB के प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। अगर कल सीएसके राजस्थान से हार जाती मतलब तो RCB के वैसे ही चांसेस हो जाते हैं, 99% चांसेस हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों अभी भी चांसेस काफी कम है। लेकिन दोस्तों मैं आपको सिनारियो बता दूंगा तो आपको लगेगा ये तो काफी आसान है, शायद RCB क्वालिफाई कर सकती है प्लेऑफ्स के लिए। पहले मैं आपको बता देता हूँ, पहले हम राजस्थान की बात कर लेते हैं। ये राजस्थान टीम को हो क्या चुका है पता है? शुरू के नौ मैच में से आठ मैच राजस्थान जीत चुकी थी, है ना, और अब आखिरी के तीन मैचेस में एक मैच भी नहीं जीत पाई। मतलब शुरू के नौ में से आठ जीत गई, कितने किस अंक हो गए? सोलह अंक, है ना। अब अब आखिरी के तीन लगातार हार गई। अरे ये जीत जाती तो RCB का काम वैसे ही आसान हो जाता, लेकिन ये जीत नहीं पाई ना। और सीएसके की भी अब चौदह अंक हो गए और RCB सिर्फ चौदह अंक तक ही पहुंच सकती है। अब कैसे मैं RCB Playoffs के लिए क्वालिफाई करेगी मैं आपको बताता हूं। लखनऊ के दो मैचेस बचे, है ना, लखनऊ के दो मैचेस बचे, लखनऊ उसमें से एक मैच हार जाएगी तो लखनऊ के भी चांसेस खत्म हो जाएंगे, क्योंकि अभी लखनऊ सोलह अंक तक पहुंच सकती है। अगर एक मैच हार जाएगी उसमें से तो कितने अंकों तक पहुंचेगी? चौदह अंकों तक। दो मैचेस में से एक मैच हार जाएगी लखनऊ तो चौदह अंकों तक पहुंच सकेगी। RCB भी चौदह अंक तक पहुंच सकती है, लेकिन लखनऊ का रन रेट माइनस में चल रहा है। मार्क my words, Lucknow का रन रेट बहुत ही ज्यादा खराब है, माइनस में, मतलब नेगेटिव में, और RCB का प्लस में। मतलब फर्स्ट स्टेप ये हमारा कि लखनऊ दो मैच में से अपना एक मैच हारे, फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गई। अब सेकंड स्टेप पे चलते हैं। सेकंड स्टेप क्या है? आखिरी मैच RCB का सीएसके से और सीएसके का भी आखिरी मैच RCB से, दोनों का आखिरी मैच आपस में। अब सीएसके के पास भी चौदह अंक है और RCB के पास बारह अंक है। सीएसके का नेट रन रेट काफी अच्छा है, मतलब प्लस सेवन एट है, है ना, और RCB का भी प्लस थ्री है, कुछ ऐसा ही है। मैंने देखा नहीं, आप देख लेना जाकर, लेकिन कुछ ऐसा ही है, आसपास ही आपको मिलेगा पॉइंट्स टेबल में। अब बात यहां आती है कि अगर सीएसके पहले बल्लेबाजी करती है और RCB टारगेट चेस करती है वो आखिरी मैच में, तो RCB 16 से 17 ओवर के बीच में टारगेट चेस कर लेगी तो RCB Playoffs में क्वालिफाई कर जाएगी। पहले लखनऊ दो मैच में से एक मैच हारे, उसके बाद RCB 16 से 17 ओवर में टारगेट चेस कर ले। चलो ये छोड़ दो, अगर RCB टारगेट चेस नहीं कर पाती है, पहले बल्लेबाजी कर लेती है तो सीएसके टारगेट चेस करेगी, तो सीएसके को 30 से 40 रन से हरा दो, 30 से 40 रन से, 50 रन से हरा दोगे तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, लेकिन कम से कम 30 रन से RCB को सीएसके को हराना पड़ेगा तो RCB Playoffs के लिए 110% क्वालिफाई कर जाएगी। दोनों सिनारियो मैंने आपको बता दिए।
फर्स्ट स्टेप ये कि लखनऊ अपने दो मैच में से एक मैच हार जाए, उसके बाद सीएसके के खिलाफ RCB 30 से 40 रन से जीत जाए या 16 या 17 ओवर में टारगेट चेस कर ले। बस यही सिंपल सा सिनारियो है। और अब लग रहा है मुझे कि RCB के चांसेस हैं यार, काफी ज्यादा चांसेस मुझे क्वालिफाई करने के। बस एक स्टेप है, लखनऊ तो अपने दो में से एक हार जाएगी, उनकी टीम में यूनिटी नहीं दिख रही, उनके मालिक है जो संजीव गोयनका वो भी काफी ज्यादा भड़के हुए हैं, तो मुझे लगता है वो अपने दो में से एक मैच तो हार ही जाएगी। और उसके बाद ये क्या बोलते हैं, RCB लगातार पांच मैच जीत चुकी है यार, तो मुझे लगता है RCB हरा देगी सीएसके को। और सीएसके के होम ग्राउंड में ये मैच नहीं है, RCB के होम ग्राउंड में ये मैच है। हालांकि सीएसके का RCB के होम ग्राउंड पर काफी ज्यादा दबदबा है। RCB के होम ग्राउंड में सबसे ज्यादा बार किस टीम ने RCB को हराया, तो वो केकेआर और सीएसके ही है। इन दोनों टीमों ने RCB को अपने घर पर बहुत हराया है। लेकिन दोस्तों ठीक है, अब RCB ने अब जीत की राह पकड़ ली है, पटरी पर आ चुकी है इनकी ट्रेन, और अब मुझे लगता है ये सलंग जीतेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।